Hello everyone, welcome to our channel Zebly Zaika, स्वाद का तड़का। चलिए मज़े मज़े में कुछ चटपटा बनाते हैं। तो आज हम बनाएंगे छोले, काबुली चने के छोले, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में काबुली चना लिया है, जिसे मैंने ओवर the night सोक करके रखा था और अभी मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। यहाँ मैं चने को एक कुकर में डाल रही हूँ क्योंकि पहले हमें चने को अच्छी तरह से गलाना है। Then हम इसमें डालेंगे नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हमें इतना डालना है कि जो चना है वो पूरी तरह से डूब जाए, मतलब चने के सतह के बराबर का हमें पानी डालना है। यहाँ मैंने एक छोटे से कपड़े पे थोड़ी सी चाय की पत्ती रखी है जिसे मैं पोटली बना लूँगी। अब इसका हम करेंगे क्या, ये पोटली मैं डाल दूँगी इस चने में। जब हम उबालेंगे चने को तो उसमें हम इस पोटली को डाल देंगे, जिससे क्या होगा कि चने का जो कलर है ना वो थोड़ा अच्छा हो जाएगा, ठीक है। और अब हम इसमें प्रेशर लगा देंगे। यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ कि जो मैंने चाय पत्ती की पोटली डाली थी एक नुस्खे के तौर पर, तो आप देख सकते हैं कि कितना बेहतरीन कलर आया है इसमें। और यहाँ मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ कि चना बिल्कुल अच्छी तरह से गल चुका है। हमें इसी तरह का चना गलाना है। अब हम मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है तीन टमाटर और चार हरी मिर्च, जिसे मैं रफली चॉप करके मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करके इसका प्यूरी तैयार कर लूँगी। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे प्यूरी तैयार कर लिया है। और अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें मैं सरसों का तेल डालूँगी। Then हम इसमें डालेंगे खड़ा ज़ीरा, और जब ज़ीरा क्रैकल हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। और अब हम लहसुन को मीडियम फ्लेम पर थोड़ा फ्राई करेंगे ताकि इसके कच्चेपन की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और अगेन हम इसे फ्राई करेंगे। हमें सारे मसाले एक एक करके डालना है, थोड़ी थोड़ी देर पे दो दो मिनट सारे मसाले को पकने देना है। हम सारे मसाले एक साथ ही नहीं डालेंगे। यहाँ मैं डाल रही हूँ जो मैंने टमाटर और हरी मिर्च का प्यूरी बनाकर तैयार किया था वो मैं इस मसाले में डाल दे रही हूँ और हम इसे थोड़ी देर के लिए अच्छे से बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं रोस्टेड ज़ीरा पाउडर आधा चम्मच। और एक बात, हम नमक शुरू में नहीं डालेंगे, जब मसाला ऑलमोस्ट पकने पे हो जाए तब हम इसमें नमक डालेंगे। यहाँ मैंने नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, कुछ लोग कम नमक खाना पसंद करते हैं, कुछ ज़्यादा खाते हैं। और यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इस पॉइंट पर आप मिर्च डालते टाइम थोड़ा केयरफुल रहें, क्योंकि हमने जब प्यूरी बनाया था उस वक्त भी हरी मिर्च का यूज़ किया था, तो मिर्ची ज़्यादा ना हो जाए इसलिए आप एक दफ़ा टेस्ट कर लीजिएगा, then फिर लाल मिर्च ऐड करिएगा। और अब हम डालेंगे चंकी चाट मसाला पाउडर, जो कि छोले को बिल्कुल चटपटा कर देगा। और हम लास्ट में इसे डालेंगे और अच्छे से फ्राई करेंगे। Then अब बारी आ जाती है भुने हुए मसाले में बॉइल्ड काबुली चने ऐड करने की। तो यहाँ पर मैं सारे चने वन बाय वन करके इसमें डाल दूंगी और जो चने के साथ जो पानी था वो भी इसमें मैं डाल दूंगी। और अगर आपको एक्स्ट्रा पानी की भी ज़रूरत अगर लगे तो आप डाल देना, लेकिन चने को मसाले के साथ पाँच मिनट के लिए फ्राई करने के बाद। तो लीजिए काबुली चने के छोले बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। मैंने इसे धनिया की पत्ती और अदरक से गार्निश किया है। मैं आपसे मिलूंगी एक नए रेसिपी वीडियो के साथ। Hope you like the video, so keep watching, keep sharing and keep supporting my channel. Thank you very much.